जय हिंद दोस्तों तो आज हम देखेंगे अपने सेट नंबर 39 को 5000 प्लस MCQ MARATHON SERIES को। लेक्चर की pdf के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो दोस्तों, आज भी क्या है कि हम अपने 10 क्वेश्चंस को इस सेट के अंदर में देखेंगे। तो जो हमारे क्वेश्चंस रहेंगे वो 381 से 390 के बीच में रहने वाले हैं। तो यहाँ पर क्या है कि आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि which of the following statement not correct regarding sea weeds. तो जैसे कि हम सबसे पहले अपने बेसिक से स्टार्ट करेंगे और फिर यहाँ पर जानेंगे सी वीड्स क्या होते हैं। तो आपने ये पढ़ा होगा, एक तरफ कोरल रीफ्स होती हैं, है ना, और आपने एक तरफ ये पढ़ा होगा हमेशा सी वीड्स। तो जैसे ही आपने वो देखा है ना, वीड्स क्या होता है, अनवांटेड प्लांट्स होते हैं। जैसे हमारे एग्रीकल्चर फील्ड्स के अंदर में क्या होता है, अनवांटेड प्लांट्स आ जाते हैं जो हमारी क्रॉप को डैमेज कर देता है। तो आप ऐसे ही समझो जैसे कोरल रीफ्स क्या होती है, हमारी समुद्र के नीचे ये देखने को मिलती है। तो हम कह सकते हैं कि कोरल रीफ्स शैलो वाटर के अंदर में देखने को मिलती है। तो यहाँ पर क्या है कि सी वीड्स भी शैलो वाटर के अंदर देखने को मिलती है, यानी कि दोनों समुद्र के नीचे देखने को मिलते हैं। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो इनकी हाइट रहती है ना, एक तरीके से जो हाइट रहती है यहाँ पर as compared to coral reefs की कम रहती है और सी वीड्स की थोड़ी सी ज़्यादा हमको हाइट देखने को मिलती है। अब यहाँ पर क्या है कि इन, इनको थोड़ा सा जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है ग्रो करने के लिए, हम कह सकते हैं कि इसको इतना न्यूट्रिएंट्स नहीं चाहिए होता जितना कि सी वीड्स को न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है, यानी कि सी वीड्स को ग्रो करने के लिए ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है और इनके पास में ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होता है। तो अब यहाँ पर क्या है कि ना फोटोसिंथेसिस का यूज़ करते हैं, तो ये ऑक्सीजन को एक तरीके से रिलीज़ करते हैं ये हमारे सी वीड्स। तो अब यहाँ पर क्या है कि सपोज करो जैसे ये इंडिया का मैप हो गया, अब यहाँ पर क्या है कि इंडिया का यानी कि ये इंडियन ओशन हो गया, तो आप ऐसे समझो इसके नीचे क्या है कि हमको ये सी वीड्स और कोरल रीफ्स देखने को मिलते हैं। तो जब यहाँ पर क्या है कि ये एक तरीके से यहाँ पर सपोज करो ये कोरल रीफ्स हो गए, लेकिन दूसरी तरफ क्या है कि ये बड़े-बड़े हाइट के हमको सी वीड्स देखने को मिलते हैं। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि जब समुद्र के अंदर में ये क्या है कि एक तरीके से जंगल बना लेते हैं, यानी कि एक डेंस फॉरेस्ट बना लेते हैं, तो इनको बोला जाता है समुद्र के अंदर को कैल्प फॉरेस्ट, यानी कि सी वीड्स जब ये एक तरीके से कैल्प फॉरेस्ट बना लेते हैं। तो अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो सी वीड्स है ना, एक तरीके से इनकी इतनी डिमांड है मार्केट के अंदर में, तो लोग बाग क्या है यहाँ पर इसको खाते भी है। तो जैसे चाइना हो गया, कोरिया हो गया, जापान हो गए, तो यहाँ के जो लोग हैं इसको खाते भी है एज ए न्यूट्रिएंट्स के रूप में, क्योंकि इनके अंदर में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है। अब यहाँ पर क्या है कि लोग इसको फर्टिलाइज़र के रूप में भी यूज़ करते हैं, क्योंकि न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होता है, इसको अपनी खेती के अंदर में डालते हैं तो हमारी फसल भी बहुत अच्छी देखने को मिलती है। तो अब यहाँ पर क्या है कि जैसे समुद्र के अंदर में ही है, तो अब यहाँ पर क्या होता है कि जो हमारे अंदर यानी कि जो मेटल्स पाए जाते हैं उनको क्या है कि एक तरीके से हेल्प करती है इनको ट्रैप करने में, यानी कि उन मेटल्स को रिमूव करने में हमारे मैरीन इकोसिस्टम से। तो ये सारा का सारा क्या है कि हमको बेनिफिट्स देखने को मिलता है सी वीड्स में। तो यहाँ पर हम अपनी स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, कह रहा है कि they help in trapping and removing heavy metals found in marine ecosystem. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी।
अब सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है they heavily rely on iron for photosynthesis. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट भी बहुत ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि जो अंदर आयरन प्रेजेंट होता है ये उसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड होता है अपनी फोटोसिंथेसिस के लिए। थर्ड कह रहा है कि they form dense under water forest known as kelp forest, ये वाली स्टेटमेंट भी ठीक हो जाएगी। अब यहाँ पर कह रहा है कि they are the primitive marine flowering algae with root stem and leaves. तो यहाँ पर क्या है ना, ये देखना, अब यहाँ पर क्या है कि ये इन बिना रूट के ये प्रेजेंट होते हैं। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ एक यही वर्ड था जो हमारा इस स्टेटमेंट का गलत है, और इसमें पूछा जा रहा है कि कौन सी स्टेटमेंट गलत है, तो हमारा जो आंसर होगा वो डी हो जाएगा इसके अंदर में। तो याद रखना इनकी कोई मतलब जड़ें नहीं होती। सेकंड क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है रिसेंटली आरबीआई रिलीज करती है guidelines on the establishment of digital banking units, in this context which of the following statement correct. तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये जानना होगा ये डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स क्या चीज़ है। तो जैसे आपको पता है कि जैसे नाम से पता चल रहा है डिजिटली बैंकिंग यूनिट्स, यानी कि जो हमारे बैंक्स हैं, यानी कि जो हमको बैंकिंग की फैसिलिटी मिलती है, अब हम इसको ऑनलाइन करने जा रहे हैं। तो आपने देखा होगा इंडिया का डिजिटल इंडिया कैंपेन चल रहा है, तो यहाँ पर लोगों को सुविधा हो सके, तो ये सारी सर्विसेज क्या है, ये बैंकिंग की सर्विसेज हमको ऑनलाइन मिल सके। तो जैसे हम यहाँ पर कैश डिपॉजिट और विड्रॉ करते हैं ना, यहाँ पर हम वो भी कर सकेंगे। अब यहाँ पर अपनी केवाईसी को अपडेट कराना, ये भी सारी चीज़ होगी। अकाउंट ओपन करना, ये भी सारी चीज़ हमको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि जितने भी हमारे शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स है ये सारे के सारे इसके अंदर में इंक्लूडेड है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने कुछ एक्सेप्शन दिए हैं, जैसे हमारे पेमेंट बैंक्स हो गए, हमारे रीजनल रूरल बैंक्स हो गए, तो ये क्या है, ये इसके अंदर में एलिजिबल नहीं है। तो ये क्या है कि हाल ही में सरकार ने इसको अनाउंस करा है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि जितनी भी ये डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स होगी इनको एक तरीके से बैंकिंग के रूप में, मतलब बैंकिंग आउटलेट के रूप में ही माना जाएगा। तो यहाँ पर अब स्टेटमेंट को देखेंगे, कह रहा है all domestic scheduled commercial banks including regional rural banks with past digital banking experience are permitted to open DBUs। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर सरकार ने इनको एक्सक्लूड करा है, ना कि इंक्लूड करा है, ठीक है। अब सेकंड कह रहा है कि each digital banking units will be treated as a banking outlet. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। थर्ड और फोर्थ कह रहा है it can not provide for cash withdrawal and deposit, गलत हो जाएगी। It will facilitate only KYC updation and complaint registration, ये भी गलत हो जाएगी। तो हमारा आंसर इसमें होगा बी। अब यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा arrange the following iron ore mines of India from north to to south direction. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि इसने कुछ आयरन माइंस दे दी, जैसे बैलाडिला, मयूरभंज, बल्लारी, दुर्ग। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जैसे आपने मयूरभंज जो आयरन और की माइंस देखी है, ये कहाँ पर है, हमको ओडिशा में देखने को मिलते हैं, और ओडिशा हमारा इस तरफ आता है, तो ये इधर हमको देखने को मिलेगा, ये ओडिशा में ये मयूरभंज माइंस। फिर यहाँ पर कह रहा है जैसे ये बल्लारी हो गया, आपने अगर वो देखी होगी फैमिली मैन टू, तो उसमें बेल्लारी होता है, तो बेल्लारी कहाँ का होता है, कर्नाटका का होता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये जो बल्लारी माइंस है ये हमको कर्नाटका में देखने को मिलती है। अब यहाँ पर हमारा मयूरभंज हो गया, बल्लारी हो गया, अब यहाँ पर बैलाडिला और दुर्ग हो गया। तो अब यहाँ पर तो हमारी क्या है कि इधर छत्तीसगढ़ के पास में हमको इधर दुर्ग माइंस देखने को मिलता है और उसके नीचे हमको ये देखने को मिलती है बैला डीला। तो अब यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा, यानी कि सबसे पहले हमको मयूरभंज देखने को मिलेगा, तो मयूरभंज हो जाएगा हमारा एक नंबर पर। फिर हमारा यहाँ पर आ जाएगा दुर्ग जो है सेकंड नंबर पर आ जाएगा छत्तीसगढ़ के, यानी कि झारखंड वाले इधर वाले एरिया में। अब यहाँ पर आ जाएगा हमारा थर्ड नंबर पर ये बैला डीला, तो ये आ जाएगा और फिर उसके बाद में बेल्लारी। तो जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा सी, यानी कि दो चार एक तीन। तो अब यहाँ पर क्या है कि अब अपना फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है consider the following statement with regards to rural settlement in India. तो दोस्तों यहाँ पर आप ऐसे समझो ये हमारा इंडिया का मैप हो गया। अब आपने जैसे ज्योग्राफी में ह्यूमन सेटलमेंट एक चैप्टर है ज्योग्राफी के अंदर में, तो यहाँ पर ह्यूमंस कैसे कैसे सेटल हो रखे हैं उनके बारे में इसने बता रखा है। तो आपने कहीं बुक में पढ़ा होगा, कहीं तीन दे रखा है, कहीं चार दे रखा है, तो मेजरली ये तीन पार्ट्स में क्लासीफाई करे गए हैं जो ह्यूमन सेटलमेंट रहते हैं। तो जैसा आपने देखा होगा कि जो घरों के बीच में डिस्टेंस होता है ना, अगर घरों के बीच में बहुत पास पास डिस्टेंस देखने को मिलता है तो उसको बोला जाता है क्लस्टर्ड सेटलमेंट्स। और अगर घरों के बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस देखने को मिलता है, जैसे जंगलों के बीच में या फिर हिली एरियाज माउंटेन वाले रीजन में देखने को मिलता है, तो उसको बोला जाता है डिस्पर्स्ड वाला एरिया। तो हमने डिस्पर्स्ड वाला एरिया यहाँ पर लिख दिया। अब ऐसे ही होता है जो क्लस्टर्ड भी है और और डिस्पर्स्ड भी है, यानी कि दोनों का है। तो यहाँ पर आता है फिर बीच में सेमी क्लस्टर्ड। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो घरों के बीच में यानी कि वो इकट्ठा तो है लेकिन इन इकट्ठा के साथ साथ ये थोड़ा दूर भी है, तो हम कह सकते हैं कि बहुत सारे घर जो है एक तरीके से क्लस्टर्स में हो गए। तो ये सारे क्या है कि हमको एक तरीके से फीचर्स देखने को मिलता है। तो आपने देखा होगा इंडिया में क्या है कि यहाँ पर गंगा यमुना दोआब देखने को मिलता है, यानी कि ये बहुत फर्टाइल प्लेन है। तो आपने देखा होगा कि लोगों का जो घर है बहुत पास पास चिपके चिपके देखने को मिलता है। और जो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है, यानी कि यहाँ पर ब्रह्मपुत्रा रिवर देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर कह सकते हैं कि इस वाले रीजन में हमको क्लस्टर्ड सेटलमेंट देखने को मिलती है। फिर उसके बाद में आता है हमारा सेमी क्लस्टर्ड। तो फिर आप यहाँ पर देखोगे जैसे हमारा ये यहाँ पर गुजरात हो गया, इधर राजस्थान हो गया, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर सेमी क्लस्टर्ड वाला ये रीजन देखने को मिलता है। और डिस्पर्स्ड वाला ये रीजन हमको जंगलों में, हिली माउंटेन्स में, तो आप कह सकते हैं जो हमारा उत्तराखंड हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, तो ये वाला रीजन देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये हमने बेसिक को जाना। अब यहाँ पर स्टेटमेंट पढ़ेंगे, कह रहा है क्लस्टर्ड सेटलमेंट, सेमी क्लस्टर्ड और डिस्पर्स्ड सेटलमेंट। तो यहाँ पर क्लस्टर्ड के बारे में कह रहा है generally found in fertile alluvial plains, यानी कि ये वाला जो रीजन है, and in the north eastern states. तो पहली स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। फिर कह रहा है सेमी क्लस्टर्ड, यानी कि यहाँ पर क्लस्टर्ड भी है और बीच में थोड़ा गैप भी देखने को मिलता है। Are wide spread in Gujarat plains and some parts of Rajasthan, ये वाली स्टेटमेंट भी ठीक हो जाएगी। आपने देखा होगा कि जैसे राजस्थान में क्या है कि पानी की कमी देखने को मिलती है, तो आपने देखा होगा कि इस पानी की कमी की वजह से जहाँ पर अगर थोड़ा बहुत भी पानी अवेलेबल है वहाँ पर हमको क्लस्टर्ड में लोग रहते हुए देखने को मिल जाएंगे। थर्ड कह रहा है dispersed settlements are generally found in areas of Meghalaya, Uttarakhand, Himachal Pradesh and Kerala. ये माउंटेनियस वाले रीजन की बात कर रहा है, तो ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। तो जो हमारा आंसर होगा वो डी होगा, यानी कि हमारी चार तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक है। अब यहाँ पर अपना फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे।
कह रहा है consider the following statement with regards to maize production in India. तो दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगाना PRELIMS 2023 के लिए, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि देखो आपने देखा होगा हमारा क्या है कि एक होता है मिलेट्स हो गया और ये हमारे होते हैं दूसरे ये मेज़। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे मेज़ है ना, इसको हिंदी में बोलते हैं मक्का। तो यहाँ पर क्या है कि ये मक्के की जो खेती होती है ये पूरी दुनिया के अंदर में हमको देखने को मिलती है। तो आप ऐसे समझो ये हमारा जीरो डिग्री पर इक्वेटर हो गया और यहाँ पर क्या है कि ये इंडिया का पार्ट हो गया। तो अब यहाँ पर क्या है, ये हम कह सकते हैं कि ये खारिफ सीजन में भी देखने को मिलती है और यहाँ पर क्या है कि रबी सीजन में भी उगाई जाती है। तो आप कह सकते हो कि जो रफली 85% के आसपास मेज़ है वो खारिफ सीज़न गर्मी में देखने को मिलती है और 15% के आसपास रबी सीज़न में देखने को मिलती है। तो हम कह सकते हैं कि और यहाँ पर क्या है कि जो हमारा जैसे अमेरिकन, सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज हो गई, यहाँ पर क्या है कि बहुत ज़्यादा भी उगाने को देखने को मिलती है, तो पूरी दुनिया इसको उगाती है। अब यहाँ पर कह रहा है कि maize cultivation is concentrated only in the central and northern parts of India. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो अब यहाँ पर कह रहा है कि जो मेज़ है grows well in old alluvial soil. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। यहाँ पर जो हमारी जब आप देखते हो कि बी टी बी के यानी कि भांगर तराई भांगर भाबर तराई भांगर खादर जो ये सॉइल्स है ना, इसकी भी जो हमारी ये भांगर वाली सॉइल है यानी कि जिसको हम ओल्ड एलुवियल सॉइल कहते हैं, यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा उगाने को देखने को मिलती है मक्का की प्रोडक्शन। तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा ईस्टर्न यूपी या बिहार साइड वाली स्टेट है वहाँ पर ये देखने को मिलती है। तो हमारी यहाँ पर क्या है कि ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी सेकंड वाली। तो हमारा आंसर यहाँ पर खाली सेकंड ठीक होगा। अब सिक्स क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है it is a type of agriculture where you will see crop specialization, large capital investment, scientific methods of cultivation, managerial and technical support, large estate of और plantations, cheap labour, good connectivity to the export market. Identify the type of agricultural practice mentioned in the above description. So दोस्तों जैसे कि यहाँ पर इसने कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखी है और यहाँ पर जैसे हमने पहले वाले लेक्चर में भी देखा था कि इसका आंसर होगा प्लांटेशन एग्रीकल्चर। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो प्लांटेशन एग्रीकल्चर है ना, ये हाईली डेवलप्ड कंट्रीज यहाँ पर प्रैक्टिस करती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि एक बहुत बड़ा एक तरीके से फील्ड होती है, इसमें क्या है कि सिर्फ एक ही यानी कि एक स्पेसिफिक क्रॉप को उगाया जाता है प्रॉफिट के लिए, यानी कि इसको इतने हाई लेवल पर उगाया जाता है और ये इसकी बहुत ज़्यादा ज़मीन पर उगाया जाता है, तो हमको चीप लेबर की ज़रूरत होती है ताकि प्रोडक्टिविटी और प्रॉफिट हम निकाल सके। अब यहाँ पर क्या है कि इसकी ना कनेक्टिविटी हमारी मार्केट से अच्छी होनी चाहिए ताकि प्रॉफिट देख सके। तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक जो है प्लांटेशन एग्रीकल्चर के इससे पहले वाले लेक्चर सीरीज़ में यानी कि इसी में हमने देखा था। अब यहाँ पर सेवन्थ क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है which of the following statement is या are correct with reference to manganese. तो दोस्तों जैसे ही मैंगनीज का नाम आए आपके दिमाग में माइंड में क्लिक करना चाहिए इंडिया के अंदर में ओडिशा यानी कि कह सकते हैं कि 40 या 44% के आस में हमको क्या है कि मैंगनीज के रिजर्व देखने को मिलते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा मैंगनीज के जो और है हमको ओडिशा में देखने को मिलते हैं। और याद रखना ये क्या है कि एक तरीके से जो आयरन और है ना, आप ऐसे समझो पूरी दुनिया के अंदर में आयरन और अवेलेबल है। तो आप ऐसे समझो जैसे पूरी दुनिया को क्या आयरन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आयरन नहीं होगा तो हमारी दुनिया के अंदर में डेवलपमेंट नहीं होगा। तो अब इस आयरन के लिए हमको क्या है कि और आयरन और कैसे निकलता है, जैसे मैंगनीज है, मैंगनीज क्या है इसका और है। तो अब यहाँ पर इसकी स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, कह रहा है it is an important raw material for the smelting of iron ore, यानी कि आप ऐसे समझो आयरन को हमने एक्सट्रैक्ट करा ज़मीन के अंदर में से, तो जब इसको हमने आयरन को निकाल दिया तो अब यहाँ पर स्मेल्टिंग करी जाएगी। स्मेल्टिंग का मतलब है इसमें क्या है कि जो भी इम्प्योरिटीज़ है इस आयरन के साथ में आई है, इसको जला करके क्या है कि इम्प्योरिटीज़ को हटाया जाएगा और आयरन को अलग निकाला जाएगा। तो यहाँ पर इसका मतलब ये है, तो यहाँ पर मैंगनीज को हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो पहली स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। सेकंड कह रहा है manganese deposits are found only in the Dharwar system of geological formations. तो दोस्तों आप ऐसे समझो मैंगनीज को हम आयरन के लिए यूज़ करते हैं और आयरन क्या है, पूरी दुनिया को ज़रूरत है अपने डेवलपमेंट के लिए। तो पूरी दुनिया के अंदर में भी जितने हमारे रॉक सिस्टम्स है ना, चाहे धारवार सिस्टम की बात करें या फिर हमारे टर्शरी वर्शरी जितने भी की भी टाइप करें, ये हर जगह अवेलेबल है। तो सेकेंड स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी। फिर कह रहा है कि Sundargarh and Kalahandi are the important mines of manganese located in Karnataka. So दोस्तों यहाँ पर क्या कि जो सुंदरगढ़ और कालाहंडी है ना, ये ओडिशा के अंदर में आते हैं, ना कि कर्नाटका के अंदर में। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, तो हमारा आंसर खाली पहला वाला यहाँ पर ठीक होगा। अब यहाँ पर अपने एट्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है consider the following pairs with respect to agricultural practices and associated regions, यानी कि ये एग्रीकल्चर प्रैक्टिस दे रखी है और यहाँ पर रीजन के बारे में बताया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप हम इसको ऐसे समझेंगे, ये हमारा अर्थ हो गया और अर्थ में भी क्या है, ये हमको जीरो डिग्री इक्वेटर देखने को मिलता है। और यहाँ पर क्या है कि ये हमारा ट्रॉपिक्स वाला रीजन हो गया, यानी कि हम कह सकते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ से लेकर के साढ़े तेईस डिग्री साउथ वाला रीजन, यानी कि ये जो रीजन है हमारा ट्रॉपिक्स वाला रीजन है। तो यहाँ पर कह रहा है कि जो प्रिमिटिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर है वो हमको सब ट्रॉपिकल रीजन में देखने को मिलती है। सब ट्रॉपिक्स का मतलब ये, इसका मतलब हो गया ये वाला रीजन। तो पहली वाली जो स्टेटमेंट है ना ये गलत हो जाएगी, क्योंकि आपने देखा होगा कि हमने इससे पहले में देखा था जो हमारी एग्रीकल्चर है वो डिफरेंट टाइप्स की देखने को मिलती है। हमने देखा प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग होती है, फिर यहाँ पर कमर्शियल फार्मिंग देखी हमने। तो अब यहाँ पर क्या है कि जैसे नाम पता चल रहा है प्रिमिटिव, यानी कि पहले वाले लोग जो ओल्ड टेक्नोलॉजी का यूज़ करते थे और सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर मतलब खुद के कंज्यूम के लिए यूज़ करते थे। तो ये वाली जो फार्मिंग प्रैक्टिसेस है ना हमको ट्रॉपिक्स वाले रीजन में देखने को मिलते हैं, ना कि सब ट्रॉपिकल वाले रीजन में। तो पहला वाला जो स्टेटमेंट है वो गलत हो जाएगी। सेकंड कह रहा मिक्स्ड फार्मिंग। तो दोस्तों हमने इससे पहले देखा था जो मिक्स्ड फार्मिंग है ये क्या है कि हमको इसके अंदर में क्रॉप भी उगाने को देखने को मिलते हैं और यहाँ पर पशुपालन देखने को मिलता है, यानी कि मिक्स है दोनों को। तो और दोनों को क्या है कि इक्वल वेटेज दी जाती है। तो ये क्या है कि ये हमको हाईली डेवलप्ड देशों में देखने को मिलता है, जैसे यूएसए हो गया, यूके, फ्रांस, वेस्टर्न रशिया या फिर ये वाले रीजन में हमको देखने को मिलता है। तो ये क्या है कि एक तरीके से यूरोपियन वाला रीजन है, यानी कि सब ट्रॉपिक्स वाले रीजन में देखने को मिलती है, ना कि इक्वेटोरियल वाले रीजन में। तो ये भी गलत हो जाएगा। फिर कहता है कलेक्टिव फार्मिंग। तो दोस्तों हमने ये देखा था कि यूएसएसआर के टाइम पीरियड के दौरान में जो स्टालिन था, तो इसने क्या करा था, पहले क्या है कि जो ज़मीन थी ना बहुत सारे लोगों के पास में डिवाइड कर रखी थी, यानी कि छोटे छोटे टुकड़ों में ये लोगों के पास में थी। तो जिससे क्या होता था, इनका आउटपुट निकल के नहीं आता था। तो ये यूएसएसआर के स्टालिन ने क्या करा, इसने सबको बोला कि आप सब जो है अपनी ज़मीन के हिस्से को एक बड़े पूल में बना लो। तो यानी कि ये इतनी बड़ी फील्ड बन गई, इसको बोला गया कलेक्टिव फार्मिंग। तो इस कलेक्टिव फार्मिंग को वहाँ की लैंग्वेज में बोला जाता है कोल खोज। तो यहाँ पर क्या कि इसलिए इस फार्मिंग को कोलखोज फार्मिंग के नाम से भी बोला जाता है। तो यहाँ पर कह रहा है कि वेस्टर्न यूरोप में होती है, ये गलत हो जाएगी, ये हमको यूएसएसआर यानी कि रशिया वाले रीजन में देखने को मिलती है। तो अब यहाँ पर कह रहा है कि इनमें से कौन सा पेयर जो है नॉट करेक्टली मैच्ड है। तो यहाँ पर तीनों पेयर हमारे मैच नहीं करते, तो हमारा आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी। अब यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है consider the following statement, the North Atlantic sea route connects New York and London. तो दोस्तों यहाँ पर क्या कि सपोज करो ये हमारा हो गया अर्थ, और अर्थ में यहाँ पर हमको जीरो डिग्री इक्वेटर देखने को मिलता है। ये हमारा हो गया नॉर्थ अमेरिका, इधर हमको साउथ अमेरिका देखने को मिलता है, और आपने देखा होगा ये हो गया इधर यूरोप, है ना। अब यूरोप के बाद में यहाँ पर ये हो गया अफ्रीका। अब यहाँ पर अफ्रीका के बाद में आप ये वाला रीजन देख रहे हो, ये इसको बोलते हैं, आप सबको पता होगा ये अटलांटिक ओशियन है। अब इस अटलांटिक ओशियन के ऊपर यानी कि नॉर्थ सी है, तो आपने देखा होगा जो यूएसए का ईस्टर्न वाला साइड है, यानी कि हमको न्यूयॉर्क इधर देखने को मिलता है और लंदन हमको इधर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ये दोनों जो कनेक्ट होते हैं, ये वाला रीजन, ये नॉर्थ अटलांटिक ओशियन का रीजन है। तो पहली वाली स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। जो नॉर्थ अटलांटिक सी रूट है वो कनेक्ट करता है न्यूयॉर्क और लंदन को। अब सेकंड कह रहा है कि it is also known as big trunk road. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सुनो क्यों, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि दोनों क्या है कि दोनों हाईली डेवलप्ड कंट्रीज में से आते हैं, और यहाँ पर क्या है कि जो पूरी दुनिया का 25% का एक तरीके से वर्ल्ड ट्रेड होता है ना, इसी रूट से देखने को मिलता है। तो इस रास्ते की बहुत इंपॉर्टेंस है, सिग्निफिकेंस है, इसीलिए इसको बोला जाता है बिग ट्रंक रोड। तो यहाँ पर क्या है कि हमारी दोनों स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। अब यहाँ पर नाइन यानी कि आज का टेंथ क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है consider the following statement regarding the sunflower production in India. तो दोस्तों यहाँ पर आप ऐसे समझो, ये क्या है कि हमारा सनफ्लावर है, सनफ्लावर नहीं ये अर्थ हमारी है और ये जीरो डिग्री इक्वेटर है। अब आपको पता होगा कि जैसे इंडिया के अंदर में क्या है कि एडिबल ऑयल्स का बहुत ज़्यादा इंपोर्ट होता है, और इस एडिबल ऑयल में से सबसे ज़्यादा क्या है, हम पाम ऑयल को इंपोर्ट करते हैं। और आपने देखा होगा पाम ऑयल का जो इंपोर्ट है, यानी कि टोटल एडिबल ऑयल में से पाम ऑयल का जो इंपोर्ट है हमारा साठ परसेंट के आस पास देखने को मिलता है। और ऐसे ही क्या है कि जो हमारा फिर इसलिए क्या है कि हमारी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है बाहर के देशों में। तो अब यहाँ पर आपने देखा होगा कि इंडिया के अंदर में इनिशिएटिव लिया गया है कि इन एडिबल ऑयल्स को क्या है कि इंडिया के अंदर में उगाया जाएगा और फॉरेन इंडिपेंड फॉरेन डिपेंडेंसी को कम करा जाएगा। तो इसी एरिया में सनफ्लावर आता है। तो अब यहाँ पर जो इंडिया के अंदर में सनफ्लावर है ना, ये सिर्फ और सिर्फ अराउंड 3.85 परसेंट के आसपास देखने को मिलता है इसकी प्रोडक्शन को। और ये सबसे ज़्यादा, यानी कि आप ये सपोज करो ये इंडिया हो गया, अब इंडिया में भी ये जो कर्नाटका है ना, कर्नाटका के अंदर में सबसे ज़्यादा एक तरीके से सनफ्लावर का प्रोडक्शन देखने को मिलता है। तो ये क्या है कि हमने थोड़ा सा बेसिक जाना। और यहाँ पर कह रहा है कि its contribution to Indian oil seed production is less than five percent. तो दोस्तों ये बिल्कुल हमारी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी, अराउंड 3.85% इसका प्रोडक्शन देखने को मिलता है। अब कह रहा है कि it is grown in kharif and rabi season across the country. तो दोस्तों ये वाली स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब यहाँ पर क्या है कि इसको ना 12 महीने में हम कभी भी उगा सकते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं हम खारिफ सीजन में भी उगा सकते हैं और इसको राबी सीजन में भी उगा सकते हैं। तो खारिफ सीजन में क्या होता है कि आप ऐसे समझो ऑलमोस्ट तीन महीने चाहिए होते हैं इसको उगाने से लेकर के मैच्योरिटी तक, और सर्दी वाले टाइम पीरियड यानी कि राबी में आप ऐसे समझो इसको चार महीने के आसपास चाहिए होता है। और यहाँ पर क्या है कि इसको ना ज़्यादा टेम्परेचर यानी कि जो रेनफॉल होती है वो इसको ज़्यादा नहीं चाहिए होती है, ना ही इसको ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए होती है। तो अब यहाँ पर आप समझो समझो इंडिया के अंदर में मानसून देखने को मिलता है, बारिश देखने को मिलती है, जिसकी वजह से इंडिया के अंदर में इसकी ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं हो पाती, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या है कि आपने देखा होगा टेम्परेट वाले रीजन में इसकी एक तरीके से बहुत ज़्यादा पैदावार देखने को मिलती है। थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है Maharashtra is the highest sunflower producing state in India. So दोस्तों ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, हमारा कर्नाटका है। तो हमारा जो आंसर होगा इसका होगा वन एंड टू। सो दोस्तों ये थे हमारे आज के दस question. So thank you guys.